तो गाईज यह है रेलमी के लेटेस्ट लॉंच होई यह बर्ट्स जो की है रेलमी के क्योट्यू एस यह बर्ट्स दोजार रुपए की प्राइस पर अविलेबल है और आज की वीडियो में हम लोंग टर्म रिवी जानेंगे थोड़ी सी अलग चीजें यहां पर डिसकुस करे तो ऐसे ही इंट्रस्टिंग एनफर मीं वीडियो के लिए तो गाईज क्योट्यू एस यहां पर हमने मिन कलर में मंगाए थे रेलमी के तो लूग रिजैन वाइस काफ़े अच्छे दिखते हैं दस कुछ लोगों नहीं बताया था कहां था कि इसका मैं टेस्ट करूं कि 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 अच्छी बिल्ट है तो बिल्ट वाइस मैं बोलूंगा डेफिनिटल गाईज क्रेक आ जाएगा थोड़ा अगर तेज समय है यहां पर हीट करूंगा तो तो बिल्ट क्वालेटी इतनी अच्छी नहीं है बट दिखने में काफी अच्छे दिखते हैं काफी स्टाइलेस हैं इन एर फिटिंग में आपको मज़ी तरह यहां पर मिलने वाली है 10 mm के ड्राइवर के साथ यह अविलेबल है 5.2 कनेक्टिविटी आपको मिलती है रियल में लिंक एप आप यूज कर सकते हैं 88ms की लेटनसी विद डोल्बी एक्मोस जो किनको और बैटर बनाता है इन से आपको मिल जाएगा आईपी एक्सफोर है और टाइप सी का ओविसली यह चार्जिंग यहां पर स्पोर्ट करते हैं तो आप अपनी एवर्ट को यहां पर देख सकते हैं काफी अच्छे देख रहे हैं तो मज़ीदार एवर्ट यार इन टम्स ओफ मिजिक क्वालिटी तो मिजिक क्वालिटी मैं आपको यहां पर टेस्ट करा देता हूं एंड देन हम बात कर लेते हैं इनके अदर फीचर्स अन अदर चीजों की तो गाइस हमने प्रोड़क के स्पेसिकेशन देख ली कुछ नजर डाल ली एंड इन टम्स ओफ साउंड क्वालिटी यार आपको वन अब तो बेस्ट साउंड यहां पर मिलेगी थैंक्स टू डोल्बी एटमोस जो आवलेबल है प्रोड़क के साथ राइट बट उसके अलावा अगर मैं बात करूँ उछ फीचर्स और फॉंक्शन की तो यार रियलमी लिंक आप आपको मिल जाती है स्पोर्ट के लिए तो वो आपको एक एडवांटेज करेट करके देती है तो अगर आपको बेस्ट डिवाइस जीए फॉर साउंड और यह फिटिंग तो रियलमी के उटो एस आपको बेस्ट मिलेंगे थोड़ा सा आपको केरफुल रहना पड़ेगा इसके के साथ बात कर लेते में फॉइंट की जिसके लिए यह वीडियो है तो चार्जिंग जा होता आपको 30 गहंते का बैटरे बेंगे यह य्ifi प्रॉमिस कहा दे 30 गहंता कैसे 30 गहंता तो केस के साथ अपको मिल जाएगा 6 गहंता जो इसका केस है बिना case के 6 गता case के साथ आपको additional 24 hours मिल जाएगे जैसे आपका device अगर 0% होगे आप use कर रहे थे उपने case में रखा वो charging लेना already start कर देगा charging लेके फुल charge हो जाएगा तो इस type से case उसको 3 बार तक charge कर सकता है 3 से 4 बार तक right and totally इस type से combination होता है around 30 hours का but reality check है case को charge करने में कितना time लगता है and क्या आप अपनी earbuds case में रख सकते हैं जब ये fully charge है तो guys धेरो सारे question होते हैं आपके मन में तो हाँ guys आप अपनी earbuds case में रख सकते हैं जब वो use ना हो रहे हूँ and case को charge करने में करीबन 1 घंटा लगेगा 5 से 10 वोट का charger यहां पर recommended है brand के और से मैं बोलतों maximum 33 वोट का charger यूज़ कीज़े क्योंकि अगर हद से ज़्यदा वोट का heavy वोट का charger यूज़ करेंगे तो वो आपके phone की battery को तो damage करता ही करता है बट ये वर्स की battery को भी वो damage करेगा तो वो चीज़ आपको ध्यान रखने माये में रखनी है तो ये चीज़ आप करेंगे and कितना battery backup मिलेगा तो 30 घंटा बोला बट आपको मिलता है somewhere 22 से 20 घंटा 20 से 22 घंटा मिलता है क्यों क्योंकि आप अपने एवर्स को जो है 60% पुद हमेशे यूज करेंगे नहीं गेम खिलना अगर आपको है तो वो ज़्यादा battery consume करेगा and और music आप और cooling डेफिनेटली है और ज़्यादा battery consumption करती है तो ये सभी चीज़े हैं तो इस ताइब से आपके 6 घंटा जो single time में ब्रेंड प्रोमिस करता है वो आजाता है साधे 4-5 घंटे के रहा है इवन 4 घंटा कुछ कंडिशन्स में जैसे ज़्यादा कोली होगी ज़्यादा गेमिंग होगी तो वहाँ पर 4 घंटा पर मिल जाएगा ऐसा कोई हट बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है तो आपको एक सुफिशेंट बैटरी यहाँ पर प्रोडाक्ट से मिल जाती है एंड काफी अच्छे प्रोडाक्ट है तो आई होब गाईज आपके जो भी सवाल थे प्रोडाक्ट के बारे में प्रोडाक्ट में कोई भी कमी नहीं लगी मुझे सांड क्वालिटी वन अफ बेस्ट यहाँ पर आपको मिल जाती है तो अगर कोई भी सवाल है क्योश्चन कमेंट सेक्सिं में कर सकते है मैं लिए नेक्स वीडियो में दें स्टेट इन स्टेट इन स्टेशन